अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, उम्मीद है कि आप सभी ठीक होंगे। आज की जो वीडियो है इसमें मैं आपको बताऊंगा, अगर आपको istart वाली प्रॉब्लम आ रही है, जैसे ही आप कंप्यूटर को बूट करते हैं और उसके बाद जो istart वाला प्रोग्राम है वो खुद वो खुद रन हो जाता है, तो उसको कैसे रिमूव कर सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। आप देख सकते हैं कंप्यूटर बूट, लैपटॉप बूट हो गया है। पिन देते हैं। आप देख सकते हैं ये istart ये खुद ब खुद रन हो जाता है। तो अगर आप इसको हटाना चाहते हैं तो मैं आपको बताऊंगा कि इसको कैसे हटा सकते हैं। फिलहाल मैं यहाँ पे इसको क्लोज़ करता हूँ। तो चलिए पहले मैं आपको बताता हूँ कि ये जो istart है ये कैसे आपके लैपटॉप में आता है। जब हम ड्राइवर्स अपडेट करते हैं ड्राइवर पैक सोल्यूशन से, तो वो वहाँ से उसको खुद इंस्टॉल कर देता है। और भी वो फायरफॉक्स, फेसबुक कुछ एप्लीकेशन है इंस्टॉल कर देता है। तो अगर आपको ये अनइंस्टॉल करना है तो इसके लिए आपको क्या करना है, आपको लिखना है दिस पीसी या विंडोज़ प्लस ई वो भी कर सकते हैं। दिस पीसी फाइल यहाँ पे आप देख सकते हो, आपको जाना है सी ड्राइव में और उसके बाद आपको मिलेगा यहाँ पे search bar. तो पहले मैं आपको दिखाता हूँ, ये देखिए आप अगर हम इस एप्लीकेशन को रन करते हैं, यहाँ पे ये जो एप्लीकेशन है स्टार्ट, इसको रन करते हैं, आप देख सकते हैं यहाँ पे istart आ रहा है। यही वो एप्लीकेशन है, उसको हमें अनइंस्टॉल करना है। इसके लिए आपको यहाँ पे नीचे अनइंस्टॉल लिखा होगा, इस पर क्लिक करते हैं और यहाँ पे यस, और ये अनइंस्टॉल हो गई है फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं वो अनइंस्टॉल हो गया। अब आप जब कंप्यूटर बूट करोगे तो आपको कोई istart देखने को नहीं मिलेगा। फ्रेंड्स अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें और अगर किसी दोस्त को ये प्रॉब्लम आ रही है तो आप उसके साथ ही शेयर कर सकते हैं और प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you.